नमस्कार किसान साथियों, एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Agrotech and review में। किसान साथियों, आज का विषय है हमारा जानना water soluble N P K zero zero पचास के बारे में, क्या इसका महत्व है और क्यों हमें बालियां निकलते वक्त या बालियां निकल रही हों उस समय हमको इसको स्प्रे करना होता है। सब कुछ जानने का हम आज इस वीडियो के माध्यम से, तो अंत तक वीडियो देखते रहिए एवं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि किसानी संबंधित सूचनाओं से मैं आपको अवगत करा सकूं। तो जान लेते हैं किसान साथियों क्यों है N P K zero zero पचास का महत्व इस अवस्था में। तो सबसे पहले बात बता दूं, N P K zero zero पचास में नाइट्रोजन जीरो परसेंट है, फॉस्फोरस जीरो परसेंट है और जो पोटेशियम है, पोटास, वो है पचास प्रतिशत। ये वह स्थिति है किसान साथियों जब हमारे पौधे को नाइट्रोजन की बिल्कुल कमी नहीं होती, क्योंकि नाइट्रोजन का काम होता है पौधे की ग्रोथ का, पौधे की सेल के निर्माण का और जो पौधे की ब्रांचिंग होती है उसमें मदद करने का। लेकिन ये वो स्थिति हो जाती है जब हमारा पौधा पूरी तरीके से ग्रोथ कर चुका होता है। दूसरे नंबर की बात आती है फास्फोरस की। किसान साथियों, फास्फोरस का मुख्य काम होता है पौधे की जड़ की विकास करना और पौधे की जड़ की वृद्धि करना, जिससे कि हमारा पौधा अच्छे से उर्वरक ले पाता है और फूलों का निर्माण अच्छे से हो पाता है। लेकिन किसान साथियों, ये वह स्थिति भी निकल जाती है। इस समय जो मेन स्थिति रहती है वो होती है जो फूलों से हमारा फल बन रहा होता है या फिर फल बन चुका होता है, तो उन बालियों के भराव में, उन दानों की चमक के बढ़ाने में और दानों को वजनी करने में जिस चीज़ का सबसे ज़्यादा महत्व होता है वो है होता है पोटेशियम। और N P K zero zero पचास में पोटेशियम पचास प्रतिशत पाया जाता है। किसान साथियों, N P K zero zero पचास ना केवल दाने को वजनी करने में, दाने के भराव में और दाने की चमक को निखारता है, बल्कि किसान साथियों ये हमारे पौधे के तने को मजबूती प्रदान करता है, जिससे कि जब तेज़ हवा चलती है हमारे फसल में जो भार होता है और वज़न होता है उसके कारण हमारी पूरी फसल ज़मीन पे लेट जाती है। लेकिन जैसे कि हमारे पौधे को मजबूती प्रदान करता है तने को, तो हमारी पौधे, हमारे फसल तेज़ हवा से गिरते नहीं हैं। तीसरी बात, प्रमुख बात किसान साथियों, जब हमारा पौधा फल पे होता है तो कई तरीके के रोग और बीमारियां हमारे पौधे को अटैक कर सकती है, जैसे कि फल सड़न हो गया या फल का झड़ना हो गया। किसान साथियों, पोटाश जो होता है हमारे पौधे को रोगों से लड़ने की शक्ति प्रदान करता है, जिससे कि वो ऐसी तरीके की बीमारियों से लड़ जाते हैं। किसान साथियों, जैसे कि आप स्क्रीन पे एक फ़ोटो देख पा रहे हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया कि नाइट्रोजन का जो काम है वो पौधे को हरा करने का, यानी कि क्लोरोफिल की मात्रा बढ़ाने का, और ग्रोथ यानी कि अब जो लिखा है मतलब कि पूरी ग्रोथ का काम होता है नाइट्रोजन का।
फिर दूसरे नंबर पे आप देखेंगे फॉस्फोरस, उस पर लिखा है reaches down to the root and help to produce blooms, यानी किसान साथियों इसका काम होता है जड़ की वृद्धि करने का और जड़ की विकास करने का। लेकिन पोटेशियम को आप देखेंगे कि लिखा है all around and promotes all around wellbeing, मतलब कि इसका काम पूरे पौधे को सुरक्षित करने का होता है, पूरे पौधे को मजबूती प्रदान करने का होता है, जड़ से लेके तने तक और तने से लेके फल तक पूरा जो काम होता है वो पोटेशियम का होता है। किसान साथियों स्क्रीन पे एक और फोटो आया है, आप इसको इमेज क्वालिटी के कारण ठीक से पढ़ नहीं पा रहे होंगे, लेकिन मैं आपको बताऊंगा क्या लिखा है। पोटेशियम को कहा जाता है किसान साथियों the flower inducer and fruit maker, यानी कि फूलों के निर्माण और फलों के विकास में पोटेशियम का एक महत्व होता है। दूसरी बात, एनकरेजेस अपडेट ऑफ वाटर, जो हमारे पौधे को जो पानी की ज़रूरत होती है वो पोटेशियम उपलब्ध करवाता है। तीसरी बात, essential in development of flowers and fruits, यानी कि यह फल और फूलों के निर्माण के लिए सबसे ज़्यादा महत्व रखता है। चौथी बात, increases plant resistant to diseases, यानी कि बीमारियों से लड़ने की शक्ति पोटेशियम पौधे को प्रदान करता है। पांचवी बात, helps in plant make better use of light and air, यानी कि जो सूर्य की किरणें हैं, रोशनी है और हवा है, किस तरीके से सही तरीके से उपलब्ध करवाना है पौधे को, ये काम भी पोटेशियम का ही होता है। तो इन्हीं सभी मुख्य कारणों से कहा जाता है कि N P K zero zero पचास को आखिरी अवस्था में स्प्रे करना चाहिए। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। हमारे अन्य किसान भाइयों तक भी इस वीडियो को पहुँचा दें ताकि वो इस चीज़ का लाभ उठा सकें। फिर लौटूंगा ऐसी जानकारी, ऐसी सूचना के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए किसान साथियों। जय हिंद, जय भारत।